ओम शांतियाब सबको सोगत है आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं 14 गसके श्रुवतान की कर्म योगी बन करके अगर हम कोई भी कर्म करें तो हमें सफलता मिलेगी और चिंताइं सारी हमारी हड़ जाएंगी लेकिन अगर चिंता करके अगर हम करेंगे क्या होगा, कैसे होगा, बच्चों का क्या होगा, बड़ाई का क्या होगा, एक्जाम का क्या होगा, कमाई का क्या होगा, नौकरी का क्या होगा कर्म योगी बन हर कारे को कुशलता और सफलता पूर्वक करने वाले चिंता मुक्त भवा कुशलता और सफलता कई बच्चों को कमाने की परिवार को पालने की चिंता रहती है लेकिन चिंता वाला कभी कमाई में सफल नहीं हो सकता में लग कि उसको थोड़ी देर की कमाई होगी फिर वो फिर कमाई थोड़ी से हुई फिर गवादियस में चिंता को छोड़कर कर्म योगी बन काम करो तो जहां योग है वहां कोई भी कारे कुशलता और सफलता पूर्वक संपन्न होगा क्योंकि परमात्मा की गाइडिंस मिलती रहेगी अगर हम अपने मन मत से और परमत से औरों की सुन कर के कर्म करेंगे तो वहां पे कही नहीं गड़वड होगी क्योंकि परमात्म लग क infoga के इकी स्व vengeance नहीं है स्लिए परमात्मा को साथि बना करके अपना सम्बन्धी मेना करके उनसे बातचीत करते हुए करम करना थो उससमें करना जो जो भी और आप्र कोशिश करें तो परमात्र फिर आगे करते हैं अगर चिंता से कमाया हुआ पैसा आएगा भी तो चिंता ही पैदा करेगा चिंता से कमाते हैं तो हम क्या करते हैं या तो हम बहुत लोग करते हैं उसमें कि वह कमालो इस बारी कमालो अच्छी से कमालो दोजार की चीज़ को दस चिंता से कमाया वब साइगा भी तो चिंता ही प्यादा करेगा वेसे होंगी कि चिंता करने बाले लोग ही आपको वह धन देके जाएंगे क्योंकि आप में वैसी आत्मा को टक किया और योग-योक्त बन खुशी-खुशी से कमाया हुआ पैसा खुशी दिलाएगा क्योंकि जैसा बीज होगा वैसा ही फल निकलेगा तो जैसा बीज संकल्प भी एक बीज है संकल्प ही कर्म का बीज है हम सोचते हैं कि बोला जो जो हांसे के सर वो करमें लेकिन परमात्मा कैते हैं संकल्प ही वीट है तो आप जो सोचते हैं अगर आप संकल्पय सोच करके कोई क्य retrouve कदम लेते हैं business ने जाब में चाहे किसrage चीज़ में तो वह चिंता ही लेक के आएगा, वा जिनको एक मेरे प्रमात्मा को सालाकार भणा करके, साथी संभन्दी बना करके वजीर बना करके उनको हम बोल से ह क्रणा यह कंकर नहीं ? ईक युक्ती है है जिससे कि हमारा योग भी है योग मैं जुड़कर कर परमात्माय योग माला जुड़कर करके यह प्रैक्टिस स Number norm भी इसको आध से ही प्रैक्टिस करना है लेकिन उसे पहले आपको समझना पढ़ा है कि हम आत्मा क्यूं है हम आपको आत्मा माने तो ऊसे क्या फादा है कुषण Τा साथ